हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. Tenth of December 2020 का Current Affairs का ये lecture आप लोग देख रहे हैं। गाइस, इस lecture में अपन सभी सोर्सेज से news को कवर करते हैं। इसका मतलब यह है कि आपने अगर इस lecture को पूरा एंड तक देखा तो आपको किसी भी सोर्स से Current Affairs को प्रिपेयर करने की आवश्यकता नहीं होती है। एंड आप में से जो भी स्टूडेंट civil services की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए मैंडेटरी है इस पूरे lecture को एंड तक देखना और तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करना। और आज के जो टॉपिक्स है जो अपन कवर करने जा रहे हैं वो ये हैं, ये जीएस पेपर वन का, ये पेपर टू का और ये पेपर थ्री के टॉपिक्स अपन कवर करेंगे। एंड गाइज, यहां पर अगर आप रेगुलरली lecture को फॉलो करते हो, मेरे द्वारा प्रोवाइड किए गए पूरे इंस्ट्रक्शंस को रिलीजियसली फॉलो करते हो, तो आपको 100% गारंटी सिलेक्शन मिलेगा। 100% गारंटी सिलेक्शन की जो मैं बात करता हूं ऐसे नहीं करता हूं, इसके प्रूफ्स भी मैं देता हूं। आप नीचे डिस्क्रिप्शन पर प्रूफ्स देख सकते हैं। UPSC 2020 एग्जाम से एक साल पहले से मैंने जो भी टॉपिक्स कवर कराए हैं स्टूडेंट्स को, उन्हीं टॉपिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और यूपीपीसीएस 2020 के अंदर भी, यानी कि अगर स्टेट civil services की भी आप तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये lecture इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्टेट civil services में भी जो टॉपिक्स मैं कवर कराता हूं उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि यहां पर civil services examination point of view से अपन पूरे टॉपिक्स कवर करते हैं, राइट। एंड अगर आप चाहें तो मंथली पीडीएफ पेड पैकेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी fees minimum hundred rupees per month है। इस फीस में आपको Daily LECTURES की पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है, जो आप Daily LECTURES देखते हैं। आपको हैंडआउट नोट्स प्रोवाइड किया जाता है, आपको वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है जिससे कि आप रिवाइज करें, और आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड की जाती है। और इतना ही नहीं, सिर्फ हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में मैं मिनिमम 150 क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराता हूं, जो कि civil services एग्जामिनेशन के पैटर्न पर होते हैं, और ये कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस पर मेरे द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। और अगर आप फेसबुक पर हैं तो आप मेरे नाम को सर्च करके मुझे ऐड कर सकते हैं। ये मेरा नंबर दिया हुआ है, इस नंबर को सेव कर लीजिए अपने फोन पे। याद रहे, इस नंबर पर कॉल मत कीजिएगा। आपको अगर मुझसे कुछ भी पूछना है पेड पैकेज से रिलेटेड या Current Affairs से रिलेटेड, आप मुझे डायरेक्टली एसएमएस करके पूछ सकते हैं या टेलीग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं या फेसबुक पर मैसेज कर दीजिएगा। विद इन 24 आवर्स मेरा रिप्लाई आपके पास आ जाएगा। तो चलो अब आपका समय ना वेस्ट करते हुए फटाफट lecture को शुरू कर लेते हैं। गाइस, उत्तर प्रदेश सरकार एक स्कीम लेकर आई है जिसके तहत all over the world Tharu जनजाति को प्रमोट किया जाएगा। थारू जनजाति के यूनिक कल्चर, यूनिक ट्रेडिशन को प्रमोट किया जाएगा। ये जो स्कीम है ये टूरिज्म से एसोसिएटेड स्कीम है, क्योंकि इस स्कीम के तहत टूरिज्म भी बूस्ट किया जाएगा, क्योंकि ये स्कीम ऑफर करती है टूरिस्ट को कि टूरिस्ट आए और उनको बेसिकली एक ऐसा वातावरण, एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाएगा जैसा एनवायरनमेंट थारू जनजाति का होता है, यानी कि जिस जैसा हैबिटेशन होता है थारू जनजाति का, सेम वैसा ही एनवायरनमेंट, वैसा ही हैबिटेशन का एक्सपीरियंस टूरिस्ट कर सकेंगे, क्योंकि उनके लिए होम स्टे क्रिएट किया जाएगा। होम स्टे में उनके लिए एक ऐसा घर तैयार किया जाएगा, ऐसी झोपड़ी, ऐसा हट तैयार किया जाएगा जो कि घास से बना होगा, जिस प्रकार के घर में थारू जनजाति रहती है, राइट, जिससे कि टूरिस्ट बेटर तरीके से थारू जनजाति के जीवन को समझ पाए और एक्सपीरियंस कर पाए ट्रैवल ग्रुप्स के जीवन को। तो ये इस प्रकार की स्कीम उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से है, थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, राइट। थोड़ी सी बात करेंगे थारू जनजाति के बारे में, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चंस अक्सर आते हैं। तो थारू जनजाति, ये जो कम्युनिटी है ये तेराई रीजन से बिलोंग करती है। तेराई लोलैंड के बारे में आपने सुना होगा, जो शिवालिक रेंज है और जो लोअर हिमालय का जो एरिया हमें नजर आता है, देखने को मिलता है, तो वो तेराई रीजन वहां पर हम लोग को नजर आता है। तो वहां पर ये कम्युनिटी रहती है, राइट। इन कम्युनिटी में ज्यादातर लोग फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, यानी कि फॉरेस्ट में रहने वाले हैं, जंगल में रहने वाले हैं, राइट। और कुछ इनमें से हैं जो कि एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते हैं। साथ ही साथ थारू जो वर्ड है ये लिया गया है स्थवीर से, स्थवीर से, जिसका मतलब होता है जो थेरावाड़ा बुद्धिज्म जो है उनके फॉलोअर्स, राइट। तो ये वाली चीज भी आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा बुद्धिज्म के बारे में। इसके अलावा थारूस जो है वो इंडिया और नेपाल दोनों में रहते हैं, याद रखिएगा। ये जो जनजाति है इंडिया नेपाल दोनों में पाई जाती है। इंडिया के अंदर अगर अपन स्पेसिफिकली बात करें तो इंडिया का तेराई रीजन पर है और ये ज्यादातर उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार में हम लोग को देखने को मिलती है। अच्छा, इसके अलावा थारू महिलाओं की अगर अपन बात करें तो थारू महिलाओं के पास जो प्रॉपर्टी का, संपत्ति का जो अधिकार होता है वो ज्यादा होता है एज कंपेयर टू जो महिला हम लोग को नॉर्थ इंडियन हिंदू कस्टम्स की देखने को मिलती है। हिंदू रीति रिवाजों की जो महिला है ना नॉर्थ इंडिया में, उत्तर भारत में, तो उसके कंपैरिजन में थारू की महिलाओं के पास ज्यादा अधिकार प्रॉपर्टी के ऊपर होता है। ठीक है, तो ये वाली चीज भी है जिसके बारे में बस एक आपको जनरल आइडिया होना चाहिए। अब बात करेंगे Investment Promotion Award 2020 के बारे में। तो देखिए, आपको इस अवार्ड के, इस पुरस्कार के नाम से ही समझ में आ जाना चाहिए कि यह पुरस्कार किनको दिया जाता है। तो यह पुरस्कार ऐसी एजेंसी को दिया जाता है जो एजेंसी इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करती है। नाम से समझ में आ रहा है ना, Investment Promotion Award. तो जो भी एजेंसी इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करती है उन एजेंसीज को आइडेंटिफाई करके ये अवार्ड दिया जाता है। और इंडिया की नेशनल Investment Promotion एजेंसी को ये अवार्ड मिला है 2020 का, इसलिए ये टॉपिक news में है। और यूनाइटेड नेशन की यूएनसीटीएडी ने डिक्लेयर किया है ये अवार्ड। अब आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, जिनको भी पता है यूएनसीटीएडी का फुल फॉर्म, थोड़ी देर बाद इसका आंसर मैं आपको दूंगा। अभी आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके लिख के बता सकते हैं इसका फुल फॉर्म। आगे की बात करें तो देखो, यूएनसीटीएडी एक सेंट्रल एजेंसी है जो कि मॉनिटर करती है इस प्रकार की एजेंसी जो इन्वेस्टमेंट प्रमोशन जो एजेंसीज होती हैं उनको ये आइडेंटिफाई करती है, यूएनसीटीएडी उनके परफॉर्मेंस को देखती है, चेक करती है कि वो किस प्रकार की प्रैक्टिस कर रही हैं इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करने के लिए, और फिर बाद में ये सब चीजों को चेक करने के बाद, आइडेंटिफाई करने के बाद उस एजेंसी को विनर डिक्लेयर किया जाता है। और हमारी इंडिया को ये अभी अवार्ड मिला है। इससे पहले जो विनर्स थे वो जर्मनी, साउथ कोरिया और सिंगापुर हम लोग को देखने को मिले थे, राइट। तो यूएनसीटीएडी के बारे में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, तो इसका आंसर है United Nation Conference on Trade and Development, ये इसका फुल फॉर्म है। ये यूनाइटेड नेशन की बॉडी है, नाम से आपको समझ आ जाना चाहिए कि ये बॉडी किस पर काम करती है, ट्रेड और डेवलपमेंट के ऊपर काम करती है, राइट। और ये इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। 1964 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा इसको बनाया गया था, सेटअप किया गया था, राइट। तो इसका एक बस आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए इस बॉडी का। गाइस, बताया जा रहा है कि बांग्लादेश ने अपना पहला Preferential Trade Agreement साइन किया है। किसके साथ साइन किया है? भूटान के साथ, याद रखिएगा। और ये Preferential Trade Agreement से क्या होगा? तो 100 बांग्लादेशी प्रोडक्ट्स, 100 प्रोडक्ट्स जो बांग्लादेश के हैं वो जब भूटान में एंटर करेंगे तो उन प्रोडक्ट्स के ऊपर ड्यूटीज जो है वो कम लगेगी। यहां पर मेंशन किया गया था कि ड्यूटीज जो है वो ड्यूटी फ्री जो है वो हम लोग को ये डील देखने को मिलेगी। बट एक चीज मेरी ध्यान रखिएगा, जहां पर भी ड्यूटी फ्री लिखा हो उससे कंफ्यूज नहीं होना है। ड्यूटी फ्री का मतलब ऐसा नहीं है कि उसके ऊपर एक भी रुपए कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी, डेफिनेटली लगेगी बट कंपैरेटिवली कम लगेगी, ठीक है। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। तो 100 बांग्लादेशी प्रोडक्ट जब भूटान में जाएंगे तो भूटान इन प्रोडक्ट से कम कस्टम ड्यूटीज जो है वो चार्ज करेगा इन प्रोडक्ट्स के ऊपर, क्योंकि आप जानते हैं इसकी फॉरेन प्रोडक्ट जब एक कंट्री के अंदर एंटर होता है तो उस प्रोडक्ट के ऊपर कस्टम ड्यूटीज या फिर इन जनरल अपन इंपोर्ट ड्यूटीज जिसको कहते हैं या टैरिफ जिसको कहते हैं, तो वो लगाया जाता है, है ना। और वैसे ही 100 बांग्लादेशी प्रोडक्ट्स के लिए ये डील हुई है और 34 भूटानीज प्रोडक्ट के लिए हुई है कि 34 भूटान के जो प्रोडक्ट्स हैं वो जब बांग्लादेश में एंटर होंगे तो उन प्रोडक्ट्स के ऊपर कम ड्यूटीज जो है वो लगाई जाएगी। तो ये वाली चीज है हम लोग को देखने को मिल रहा है। इससे बांग्लादेश और भूटान के बीच में एक ट्रेड अच्छा होगा। और थोड़ी सी बात करें भूटान और बांग्लादेश के रिलेशन की, तो याद रखिएगा 1971 में भूटान पहली कंट्री थी जिसने बांग्लादेश को एज अ इंडिपेंडेंट कंट्री के तौर पर रिकॉग्नाइज किया था और उसके बाद फिर इंडिया ने किया था, राइट। तो ये इनके रिलेशन हम लोग को पहले से देखने को मिलते हैं। तो भूटान और बांग्लादेश की एक बेसिक सी चीज आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं कि 1971 के समय पर ये जो टेरिटरी थी जिसको आज की डेट में अपन बांग्लादेश के नाम से जानते हैं, ये पहले ईस्ट पाकिस्तान हुआ करती थी, ईस्ट पाकिस्तान। फिर 1971 वॉर के बाद ये इंडिपेंडेंट हो गई ये टेरिटरी और बांग्लादेश के तौर पर हमें नजर आई, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिस, जिसका एक बस जनरल बेसिक सा आइडिया आपको होना चाहिए। गाइस, फ्रांस के अंदर एक नए सुरक्षा कानून पर काफी ज्यादा विवाद नजर आ रहा है। काफी सारे लोग फ्रांस के अंदर इनके नए सुरक्षा कानून पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। एक्चुअली कानून अभी बना नहीं है, फ्रांस सरकार ने एक बिल इंट्रोड्यूस किया था, सिक्योरिटी बिल, फ्रांस की पार्लियामेंट में।
और ये जो बिल था उसका मैं आपको जनरल पहले ओवरव्यू देता हूं। तो ये बिल जो पुलिस ऑफिसर्स हैं फ्रांस के अंदर, and not even police officers plus paramilitary force, तो फ्रांस की जो पुलिस ऑफिसर और पैरामिलिट्री फोर्स हैं उनकी सुरक्षा के लिए, उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने के लिए ये बिल है। प्लस ये बिल उनको बहुत ज्यादा पावर देगा, और किस प्रकार की पावर देगा तो उसको समझेंगे और बात करेंगे कि क्यों ये इतना कंट्रोवर्सी में नजर आ रहा है। तो वो आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगी कि क्यों इस बिल में हमें हमें कंट्रोवर्सी विवाद देखने को मिल रहा है। आप खुद, अभी मैं आपको बिल बताऊंगा तो खुद ब खुद आपके दिमाग में चलने लगेगी चीजें, ध्यान से सुनिएगा। तो देखो, पहली चीज तो यहां पर यह बताई गई है कि फ्रांस के अंदर जो पुलिस ऑफिसर्स और पैरामिलिट्री फोर्स हैं ये फ्रांस की जनता की रिकॉर्डिंग कर सकेंगे, राइट, फ्रांस सिटीजन्स की रिकॉर्डिंग कर सकेंगे। जैसे कि इनकी जो ड्रेस होती है उसमें उनको बॉडी कैमरा दिया जाता है, राइट, जब ये अपनी ड्रेस पहनते हैं, यूनिफॉर्म पहनते हैं, तो उसमें इनके पास एक बॉडी कैमरा भी होता है, तो वो अपने बॉडी कैमरा के उपयोग से सिटीजन्स के ऊपर निगरानी रख सकेंगे, सर्विलांस कर सकेंगे, राइट। और साथ ही साथ एयर ड्रोन की मदद से भी ये कर सकेंगे निगरानी। तो ठीक है, यहां तक तो ठीक समझ में आ रहा है कि चलो ठीक है, सिक्योरिटी पर्पज से रिकॉर्डिंग की जा रही है, और ये रिकॉर्डिंग जो होगी वो लाइव स्ट्रीम की जाएगी कमांड पोस्ट पे। कमांड पोस्ट क्या होता है? जैसे पुलिस का हेडक्वार्टर होता है उसको कमांड पोस्ट कहते हैं। जिस एरिया से जो जो भी ऑपरेशन चल रहा होता है पुलिस वगैरह का, तो उनको डायरेक्शन दिया जाता है, तो वो कमांड पोस्ट है। तो कमांड पोस्ट पे इसकी लाइव स्ट्रीमिंग चल रही होगी। तो देखो, सुरक्षा के पर्पज से ये ठीक है, इसमें इतनी कोई बुराई नहीं है, क्योंकि सीसीटीवी कैमरास भी लगे रहते हैं, वो भी सुरक्षा पर्पज के लिए होते हैं, तो इसमें कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। यानी कि इस पर प्रोटेस्ट नहीं चल रहा है, क्योंकि कैमरा होना सिक्योरिटी पर्पज से तो ठीक है, एक अच्छी बात है, राइट। इससे एक और चीज भी होती है कि पुलिस ऑफिशियल जो है वो करप्ट नहीं हो पाते, क्योंकि कैमरा रिकॉर्ड कर रहा होता है, उनका बॉडी कैमरा पूरी चीज है कि जो भी वो एक्टिविटी कर रहा है तो वो पूरी चीज रिकॉर्ड हो रही है, है ना। तो इस, इसलिए पुलिस के करप्ट होने के चांसेस काफी कम होते हैं, तो वो तो एक अच्छी बात है, राइट। प्रॉब्लम कहां पे आई? प्रॉब्लम यहां पर आई कि पुलिस ऑफिशियल जो है वो जनता की रिकॉर्डिंग कंडक्ट कर सकते हैं, बट जनता पुलिस ऑफिशियल की रिकॉर्डिंग कंडक्ट रिकॉर्डिंग नहीं कर सकती। अब आपके दिमाग में चलने लगा होगा कि अब जनता अगर पुलिस की रिकॉर्डिंग नहीं कर पाएगी, उनको अगर अलाउ नहीं किया जा रहा है पुलिस की रिकॉर्डिंग करने से, और अगर जनता पुलिस की रिकॉर्डिंग अगर करेगी तो जो भी कर रहा है पुलिस की रिकॉर्डिंग, तो उस इंडिविजुअल के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इससे क्या होगा? इससे यह होगा कि अगर पुलिस ऑफिशियल किसी भी प्रकार की अगर बदतमीजी करते हैं, बदसलूकी करते हैं जनता के साथ, तो जनता उनको रिकॉर्ड नहीं कर सकेगी प्रूफ पर्पज के लिए। क्या पता उन्होंने अपना बॉडी कैमरा बंद कर दिया और फिर किसी को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, किसी को हरास कर रहे हैं, राइट। तो यही एक बड़ा मुद्दा है, यही एक इशू है जिस जो कि कंट्रोवर्सी के तौर पर नजर आ रहा है, विवाद के तौर पर, प्रोटेस्ट के तौर पर नजर आ रहा है, राइट। और इसका आर्टिकल 24 जो है वो पीनलाइज भी करेगा। वही चीज मैंने आपको बताई कि जो भी इंडिविजुअल पुलिस ऑफिशियल की जो है वो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं या पैरामिलिट्री ऑफिशियल की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, राइट, और किस इंटेंट के साथ कि उनको फिजिकली या मेंटल हार्म पहुंचाने के लिए, हरास करने के लिए अगर कोई रिकॉर्डिंग कर रहा है पुलिस ऑफिशियल की, तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो ये एक इशू यहां पर इस आर्टिकल के अंदर ये चीज मेंशन की गई है।
अच्छा, जो अपोनेंट्स है यानी कि जो अपोज कर रहे हैं इस कानून को, जो विरोध कर रहे हैं इस कानून का, तो उनका क्या कहना है? तो उनका कहना यह है कि इससे क्या होगा कि पुलिस का वायलेंस जो है वो रिकॉर्ड नहीं किया जा सकेगा। वही चीज मैंने आपको बताई कि पुलिस अगर बदसलूकी करते हैं, किसी को हरास करते हैं, तो उसकी रिकॉर्डिंग नहीं हो, हो पाएगी। और क्या होगा कि पुलिस ऑफिसर को अकाउंटेबल बनाना काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो अपोनेंट्स का कहना यह है। बट जो बिल के जो सपोर्टर्स हैं, यानी कि जो सरकार है फ्रांस की जिसने ये बिल लेकर आई है, तो उनका कहना यह है कि ये किसी भी तरीके से प्रेस फ्रीडम्स को टारगेट नहीं किया जा रहा है, यानी कि लोगों की फ्रीडम वगैरह को टारगेट नहीं किया जा रहा है, लोगों की फ्रीडम के अगेंस्ट ये बिल नहीं है, ये बिल पुलिस को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने से रिलेटेड है। जैसे कि पुलिस ऑफिशियल और उनकी फैमिली है, जब वो ऑफ ड्यूटी होते हैं तब लोग बाग उनकी उनकी रिकॉर्डिंग वगैरह कर लेते हैं और फिर उसको वायरल कर देते हैं, राइट। सोशल मीडिया पर इस प्रकार के ट्रोल्स वगैरह उनको किया जाता है ऑनलाइन। तो उनको इन सब चीजों से बचाने के लिए, पुलिस ऑफिशियल को इस प्रकार की मेंटल हरासमेंट से बचाने के लिए जो है वो ये कदम उठाने पर इन्होंने ये बिल प्रस्तुत किया है। बट अभी प्रोटेस्ट हो ही रहा है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है ना कि अगर पुलिस ऑफिशियल की रिकॉर्डिंग नहीं की जाएगी, जैसे इंडिया के अंदर अपन देख लेंगे कि कोई करप्ट पुलिस ऑफिसर है और उस पर उसकी आप रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते हो, ऐसा अगर कुछ कानून आ जाए तो कितना दिक्कत हो जाएगा, राइट, इशू हो जाएगा। बट हाँ, एक चीज मुझे इसमें एक अच्छी ये लगी, आप अपने मेंस में भी जरूर उपयोग कीजिएगा कि जैसे रिफॉर्म्स वगैरह में पुलिस में किस प्रकार के रिफॉर्म लाए जाए, अगर ऐसे कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं इसी टाइप के कुछ, या फिर अगर क्वेश्चन की डिमांड होती है कि आप एडमिनिस्ट्रेशन को इंप्रूव करने के लिए मतलब आपकी क्या सोच है कि आप क्या कर सकते हो, क्या इनिशिएटिव ला सकते हो, तो बॉडी कैम का जो है आप जरूर लिखिएगा, क्योंकि हमारी कंट्री में बॉडी कैमरा का उपयोग नहीं किया जाता। बट अगर बॉडी कैमरा का उपयोग किया जाएगा और बाकायदा ये भी हो मेंशन हो कि वो बॉडी कैमरा जब भी पुलिस ऑफिशियल ऑफ कर रहे हैं तो जितनी भी देर के लिए वो बॉडी कैम ऑफ हो रहा है तो उसकी पूरी टाइम भी रिकॉर्ड की जाएगी कितनी देर के लिए ऑफ हो रहा है ये बॉडी कैम, और उस पर फिर पुलिस ऑफिशियल अपनी रिपोर्टिंग भी करें कि क्यों उन्होंने ऑफ किया था, राइट। तो इससे क्या होगा, एक तो पुलिस ऑफिशियल करप्ट नहीं होंगे क्योंकि पूरी चीज जो होगी वो लाइव रिकॉर्ड हो रही होगी कि पुलिस की जो भी एक्टिविटी वो कर रहे हैं, राइट। तो और सिक्योरिटी पर्पस के लिए भी ये काफी अच्छा है कि जहां पर भी कोई विवाद होती है, कोई भी वारदात होती है किसी प्रकार का, तो पुलिस के बॉडी कैम से पूरी चीज रिकॉर्ड हो जाए जहां पर भी पुलिस मौजूद हो, तो एक बहुत अच्छा स्टेप हो सकता है ये, राइट। बट वो जब भी ऑफ करेंगे तो उसको उनको लिखना पड़ेगा, जैसे कि वॉशरूम वगैरह उनको जाना है तो ऑब्वियस ही बात है कि वो ऑफ करके ही जा, जा पाएंगे, तो वो ऑफ कर रहे हैं और तो वॉशरूम जा रहे हैं, आप सभी जानते हैं कि वॉशरूम जाने में कितना टाइम लगता है, तो वो उस टाइम उस एक्टिविटी को रिकॉर्ड करेंगे, नोट डाउन करवाएंगे, जिससे कि क्या होगा प्रॉपर तरीके से अकाउंटेबिलिटी भी रहेगी यहाँ पर। तो ये एक अच्छी अच्छा सजेशन है, कहीं पर चाहो तो नोट डाउन करो और इसको यूज जरूर करना, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इससे रिलेटेड, होपफुली आपको पूरी चीज अच्छे से क्लियर हो गई होगी। गाइस, वेपन्स के मार्केट के मामले में यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना टॉप पर हमें नजर आ रही हैं। टॉप पर इन द सेंस की सबसे बड़ा मार्केट जो है वेपन्स की सेल्स का वो यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना के पास है। जो हथियारों के जो बाजार होते हैं उसमें अमेरिका और चाइना जो है वो सबसे भारी मात्रा में है, यानी कि उनका शेयर काफी ज्यादा है। ये सिपरी की एक report है जिसमें आप यहां पर देख भी सकते हैं कि टॉप 10 ये कंपनीज के नाम है जो कि वेपन्स को मैन्युफैक्चर करती हैं और उनकी बिक्री करती हैं। तो यूनाइटेड स्टेट्स की आप देखिए, आपको 6 कंपनीज तो यूनाइटेड स्टेट्स की दिखाई देंगी। टॉप 5 पे लगातार पूरी जितनी भी टॉप 5 है वो यूनाइटेड स्टेट्स की ही कंपनी है और, और 10 नंबर पर अगेन यूनाइटेड स्टेट्स की एक कंपनी है। तो टोटल 6 कंपनीज है यूनाइटेड स्टेट्स की जो कि वेपन्स को मैन्युफैक्चर करके उसको बेचती हैं, राइट। और उसके बाद फिर आप देखिए चाइना भी आपको दिखाई दे रहा है, फिर यूनाइटेड किंगडम, फिर अगेन चाइना की कंपनीज आपको नजर आ रही हैं। तो मेजर शेयर जो है, अगर अपन बात करें वेपन्स मार्केट का, हथियारों के बाजार का, तो चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स के पास है। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है और ये report सिपरी की है। सिपरी यानी कि Stockholm International Peace Research Institute, इसने report रिलीज करी है कि पूरे दुनिया भर में वेपन्स का मार्केट किस प्रकार का है। तो नजर आ गया कि यूनाइटेड स्टेट्स की जो आर्म इंडस्ट्री है वो 61% इसका होल्ड हमें नजर आता है, यानी कि जो टॉप 25 मैन्युफैक्चरर्स हैं पूरे दुनिया भर में, उसका 61% पूरा शेयर जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स के पास है। फिर बात फिर 15.7% जो शेयर है वो चाइना के पास है। और टोटल सेल्स जो ये टॉप 25 कंपनीज जो करती हैं वेपन्स की, तो इनकी सेल्स, इनकी बिक्री जो है वेपन्स की वो बढ़ गई है 8.5% से। 361 बिलियन यूएस डॉलर की बिक्री हुई है इनकी सेल्स में, मतलब बढ़ी है सेल्स, राइट, ग्रोथ सेल्स की नजर आई है। और साथ ही साथ या फिर अपन बात करें यूनाइटेड नेशन के पीस कीपिंग ऑपरेशन का जो एनुअल बजट होता है उसका 50 गुना ज्यादा ये अकाउंट करता है, यानी कि इतनी ह्यूज लेवल पर आर्म्स का ट्रेड हमें नजर आता है, बिक्री होती है आर्म्स की, और यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना से सबसे ज्यादा होती है, राइट। ये चीज यहां पर बताई जा रही है। इसके अलावा जो कंपनी है वेस्ट एशिया की, वो भी यहां पर टॉप 25 में आ गई है और पहली बार ऐसा हुआ है कि वेस्ट एशिया की एक कंपनी जो है वो टॉप 25 में नजर आई है। यह है एज, कंपनी का नाम एज है, जो कि यूएई की कंपनी है। इस कंपनी को 2019 में लाया गया था जब 25 कंपनीज आपस में मिली थी और उन्होंने एक सिंगल कंपनी जो है वो बनाई थी यूएई के अंदर। तो ये चीज हमें नजर आई है, देखने को मिली है इस report के थ्रू। सिपरी की बात करें तो सिपरी यानी कि मैंने इसका फुल फॉर्म आपको बताया था, Stockholm International Peace Research Institute इसका फुल फॉर्म है। 1966 में ये एस्टैब्लिश हुई थी, एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट के तौर पर यह हमें देखने को मिलती है। इसका काम क्या होता है? रिसर्च करने का इसका काम होता है। किसके ऊपर ये रिसर्च करती है? कॉन्फ्लिक्ट्स के ऊपर, जहां पर भी किसी प्रकार के विवाद होते हैं, राइट, या आर्मामेंट्स जहां पर हमें देखने को मिलते हैं, आर्म्स कंट्रोल या डिसआर्मामेंट्स, यानी कि ये सब जो इसके मुद्दे होते हैं, टॉपिक्स होते हैं कि जहां पर भी आर्म्स होंगे, वेपन्स वगैरह होंगे, तो उन सब चीजों पर ये रिसर्च कंडक्ट करेगी। किस कंट्री के पास कितने न्यूक्लियर वेपन्स है, इसकी रिसर्च भी यही सिपरी कंडक्ट करती है, राइट। किस कंट्री के अंदर किस प्रकार के कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, ऑल ओवर द वर्ल्ड कहां कहां पर कॉन्फ्लिक्ट्स का नेचर किस प्रकार का है, तो ये पूरी स्टडी करती है, रिसर्च कंडक्ट करती है। और इसकी स्टडी और रिसर्च से फायदा किसको मिलता है? तो ये प्रॉपर एक डेटा प्रोवाइड कराती है, एनालिसिस प्रोवाइड कराती है, रिकमेंडेशन देती है जो कि ओपन सोर्स होता है। ओपन सोर्स यानी कि ये, ये कॉन्फिडेंशियल नहीं होता, इसका उपयोग पॉलिसी मेकर्स करते हैं, इसका उपयोग वेरियस रिसर्चर्स करते हैं, मीडिया करती है, और जो भी लोग इंटरेस्टेड होते हैं इस प्रकार के सब्जेक्ट्स में, डिफेंस से रिलेटेड सब्जेक्ट्स में, तो या फिर सिपरी के जो सब्जेक्ट्स मैंने आपको कुछ बताए थे जिस पर ये रिसर्च करती है, तो इस पर जो भी पब्लिक इंटरेस्टेड होती है तो वो इनके डेटा का उपयोग करके अपनी नॉलेज बढ़ा सकती है, जानकारी ले सकती है, है ना। तो इस प्रकार से ये सिपरी का काम हमें नजर आता है। और सिपरी की ही ये report है जिसके थ्रू पता लगा है कि यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना की कंपनी टॉप 25 में हमें नजर आ रही है, और पूरा जो arms market है या हथियारों का जो बाजार है उस पर प्रॉपर डोमिनेशन जो है, यानी कि डोमिनेट जो कर रही है वो यूएसए और चाइना की कंपनी ही हमें नजर आ रही है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी एक आपको जानकारी होनी चाहिए। गाइस ये एक रिपीटेड टॉपिक है, कल अपन ने माइक्रोवेव वेपन के बारे में पढ़ा था, आपको शायद याद आ रहा होगा, मैंने कल के lecture में आपको बताया था माइक्रोवेव वेपन के बारे में कि किस डेट पे मैंने वो टॉपिक पढ़ाया था। तो जो भी स्टूडेंट आज पहली बार इस lecture को देख रहे हैं, कल वाला lecture भी जरूर देखिएगा। और वैसे तो आपको अगर आप 2021 में अपीयर हो रहे हैं तो आपको जनवरी 2020 से पूरे लेक्चर्स देखने हैं, राइट। और अगर आप लेक्चर्स देखने में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हो तो आपके लिए पीडीएफ की यानी कि मटेरियल की फैसिलिटी अवेलेबल है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर आप देख लीजिए कि किस प्रकार से आपको मटेरियल मिलता है, राइट। तो पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन मैंने दी हुई है। और जिसको पूरा 2020 का जनवरी 2020 से लेकर December 2020 का पूरा मटेरियल चाहिए पूरे साल का, तो मुझसे आप कांटेक्ट कर लीजिएगा, मैं आपको एक ऑफर बता दूंगा जिसके थ्रू आपको ये पूरी चीज ऑफर क्या अभी बता देता हूं कि देखो जनवरी से लेकर जुलाई तक की 7 महीने की जो पीडीएफ है उसमें आपको मैं मैगजीन प्रोवाइड कराता हूं, उसकी फीस सिर्फ 300 रुपए है, टोटल 300, 7 महीने की पूरी पीडीएफ की। तो उसको आप फटाफट गो थ्रू कर सकते हैं, प्रॉपर मैगजीन है। इसके बारे में नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने एक वीडियो बना के भी दिखाया हुआ है, आप वीडियो भी देख सकते हैं। और उसके अलावा अगस्त से लेकर फिर December तक की आप पीडीएफ 100 रुपीज पर मंथ में एक्सेस कर सकते हैं। तो टोटल पूरे साल का जो फीस है वो 800 रुपीज है, जहां पर आपको पूरे 2020 की पीडीएफ पूरी मैगजीन मटेरियल मिल जाएगा। तो आप मैगजीन से फटाफट पढ़ के पूरा गो थ्रू कर सकते हैं, पूरा रिवीजन भी कर सकते हैं Current Affairs के लेक्चर्स का जो भी मैंने आपको प्रोवाइड किया है, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट ये लेक्चर्स होते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। और जो भी स्टूडेंट 2021 में अपीयर कर रहे हैं तो डेफिनेटली वीडियोस देख लीजिए या फिर आप पीडीएफ जो है वो ले सकते हैं, वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है। तो देखिए मैंने आपको ऑलरेडी अभी कुछ समय पहले ही पढ़ाया था माइक्रोवेव वेपन के बारे में, उसको आप जरूर जाकर देखिएगा। तो क्या होता है, जिन, जो जिन भी लोगों लोगों के ऊपर अटैक होता है ये माइक्रोवेव वेपन से, राइट, तो जब सिम्टम्स उनको इस प्रकार के आते हैं माइक्रोवेव वेपन के अटैक होने के बाद, जैसे कि चक्कर आना, आ, सोने में परेशानी होती है और बार बार यानी कि सुनाई कम देने लगता है, एकदम से कुछ कुछ अलग अलग आवाज जो है वो कानों में आने लगती है, क्योंकि एक, एक बेसिकली पूरा साइकोलॉजिकल और न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर हो जाता है जो भी इंडिविजुअल के ऊपर ये माइक्रोवेव अटैक होता है, राइट। तो जो ये सिम्टम्स फेस करते हैं ना जो इंडिविजुअल इस माइक्रोवेव अटैक के, तो उन सिम्टम्स को Havana Syndrome कहा जाता है, राइट। Havana Syndrome, जो भी यानी कि जो भी अटैक फेस करते हैं माइक्रोवेव का, तो उसको Havana Syndrome कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है।
और अभी बेसिकली हमें देखने को मिला है कि एक report सामने आई है जिसके थ्रू बताया जा रहा है कि जो यूनाइटेड स्टेट्स के जो डिप्लोमेट्स हैं चाइना के अंदर और जो कनाडा के जो डिप्लोमेट्स हैं चाइना के अंदर, चाइना की एम्बेसी में, चाइना की एम्बेसी नहीं, यानी कि चाइना के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स और कनाडा की जो एम्बेसी है, तो वहां पर जो डिप्लोमेट्स मौजूद है, जैसे कि आप UPSC की तैयारी कर रहे हो, आप कल को जब आपको जैसे कि लिस्ट में आपका नाम आएगा और क्या पता शायद आपने ऑप्ट किया हो इंडियन फॉरेन सर्विसेज, तो उसके बाद फिर आप दूसरी कंट्री में जाकर इंडिया को सर्व करोगे। तो वैसे ही चाइना के अंदर काफी सारे यूएसए के डिप्लोमेट्स थे, तो 2017 में उन्होंने फील किया था कि उनके ऊपर इस प्रकार का अटैक हुआ है 2016 और 17 के पीरियड में, और उसी की एक report सामने आ रही है, राइट। तो वो यही सब चीजें बता रही कि ये जो डिप्लोमेट्स थे जो भी ये पर्टिकुलर सिम्टम्स को फील कर रहे हैं आज की रेट में, जिसके चलते उनको डिजीनेस हो रही है, इवन क्योंकि ये जो डिसऑर्डर होता है ये लॉन्ग टर्म होता है, राइट, ये न्यूरोलॉजिकल इलनेस क्रिएट कर देता है, यानी कि लॉन्ग लॉन्ग टर्म तक बॉडी में एक डिसेबिलिटी क्रिएट कर देता है, राइट। तो ये काफी खतरनाक ये अटैक होता है। तो वही चीज बताई जा रही है कि लेट 2016 में बताया गया है कि यूनाइटेड स्टेट्स के डिप्लोमेट्स और दूसरे एम्प्लॉइज जो हैं जो कि हवाना के अंदर मौजूद थे, तो उन्होंने फीलिंग फील किया था कि एक साउंड आया था उनके पास, एक आवाज उन्होंने सुनी थी और उसके बाद फिर उनको चक्कर आना शुरू हो गया, उनकी बॉडी पेन करना शुरू कर दी, राइट। इवन इसकी मतलब इसके सिम्टम्स और भी ज्यादा एक्सट्रीम इस प्रकार के हो जाते हैं कि लोगों को सुनाई देना बंद हो जाता है लाइफ टाइम के लिए, यानी कि डिसेबिलिटी हो जाती है। तो बहुत ही खतरनाक चीज है ये, और इन्हीं सब चीजों को Havana Syndrome भी कहा जाता है, यानी कि जो सिम्टम्स होते हैं ना इस प्रकार के, तो उनको हवाना सिंड्रोम्स कहते हैं, ये माइक्रोवेव वेपन के सिम्टम्स को। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में बस आपको एक जनरल जानकारी और आइडिया होना चाहिए। और बा, बाकी माइक्रोवेव वेपन जरूर देख लो, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लगातार news में रिपीट हो रहा है। गाइस अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि राजगीर चिड़ियाघर, राजगीर जू सफारी कहां पर है, तो याद रखिएगा ये बिहार नालंदा में है। और अगर क्वेश्चन आता है कि शहीद अशफाक उल्लाह खान प्राण उद्यान या फिर पार्क ये कहां पर है, तो गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है ये। तो ये दो लोकेशंस है गाइस जिनको रिकॉग्नाइज कर लिया गया है जू के तौर पर। तो ये नए दो जू हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, Central government ने इनको रिकॉग्नाइज किया है। अब यहां पर एक चीज और ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन आता है कि हमारी कंट्री के अंदर जू को किसके द्वारा रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो Central government, याद रखिएगा। 37 जनरल बॉडी मीटिंग अभी सेंट्रल जू अथॉरिटी की हुई थी, तो उसमें ये डिसीजन लिया गया, ये अप्रूवल लिया गया। तो इतनी सी बेसिक सी चीज है, याद रखिएगा। गाइस याद रखिएगा कि Lakshadweep पहली यूनियन टेरिटरी बन गई है जो कि 100% ऑर्गेनिक बताई जा रही है। 100% ऑर्गेनिक का मतलब कि यहां पर जो भी एग्रीकल्चर होता है, जो भी फार्मिंग होती है, यहां पर किसी भी प्रकार का केमिकल फर्टिलाइजर अब उपयोग में नहीं लिया जा रहा है।
इस चीज की घोषणा करी है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा कि ये आइलैंड पूरी तरह से ऑर्गेनिक बन चुका है। आइलैंड का ऑर्गेनिक बनने से मतलब है कि यहां पर सेफर फूड चॉइस होगी, यानी कि होता है ना कि केमिकल फर्टिलाइजर्स वाले जो खाना लोग खा रहे हैं, फूड वगैरह खा रहे हैं, तो उसमें जो कार्सिनोजेनिक इफेक्ट हमें देखने को मिलता है, यानी कि कैंसर होने के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं ऐसे खाना खाने से जो कि केमिकल फर्टिलाइजर वाले हम लोग को नजर आते हैं, देखने को मिलते हैं। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग को हमारी कंट्री में प्रमोट किया ही जा रहा था और अब बताया जा रहा है कि Lakshadweep जो है वो पूरी तरह से पहली यूनियन टेरिटरी है जो कि पूरी तरह से ऑर्गेनिक हो चुकी है, यानी कि यहां पर फार्मिंग जो है वो 100% ऑर्गेनिक है, किसी भी प्रकार के केमिकल फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड्स का उपयोग नहीं किया जा रहा है, टोटली ऑर्गेनिक है, राइट। काफी अच्छी चीज है ये, और ये एक एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रैक्टिस भी हम लोग को देखने को मिलती है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर ऑर्गेनिक होना। तो सिक्किम है, सिक्किम हमारी कंट्री में पहली स्टेट बनी थी जो कि ऑर्गेनिक हो गई थी पूरी तरह से, और उसके बाद अब पहली यूटी जो कि Lakshadweep है। याद रखिएगा। मेरा एक क्वेश्चन है छोटा सा आपसे कि ऑर्गेनिक फार्मिंग किस पर्टिकुलर देश ने सबसे पहले शुरू किया था, ये कॉन्सेप्ट किस कंट्री ने स्टार्ट किया था ऑर्गेनिक फार्मिंग का? इसके बारे में ऑलरेडी मैंने आप लोग को बताया हुआ है, तो नीचे कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर लिखकर बताइएगा। थोड़ी सी बात कर लेते हैं Lakshadweep ग्रुप ऑफ आइलैंड के बारे में। तो आर्ची पेलागो है ये, राइट, ग्रुप ऑफ आइलैंड। कितने आइलैंड है टोटल Lakshadweep के अंदर? 36 आइलैंड है। कभी-कभी डायरेक्टली स्टेट civil services पूछ लेती है या फिर UPSC में भी आ सकता है, तो प्रिपेयर रहना। 36 आइलैंड हम लोग को इसमें Lakshadweep में देखने को मिलते हैं। Lakshadweep की कैपिटल क्या है? कावरती। कावरती इसकी कैपिटल हम लोग को देखने को मिलती है। और एक इंपॉर्टेंट चीज, ये ग्रुप ऑफ आइलैंड है ना, इनके थोड़ा सा नाम आप लोग को पता होने चाहिए। नाम इन द सेंस एक नजर होनी चाहिए आपकी, जैसे कि किल्तन हो गया और कदमत हो गया, राइट। इसके अलावा ये कावरती जो इसकी कैपिटल हम लोग को देखने को मिलती है। कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि इसको नॉर्थ टू साउथ में अरेंज करो, तो इस, इसलिए आप थोड़ा सा इस पर नजर रख के रखा करो। कभी भी एटलस वगैरह देख रहे हो तो उस पर ग्रुप ऑफ आइलैंड पर एक बार नजर रख लिया करो कि आइलैंड की लोकेशन कहाँ कहाँ पर है, नॉर्थ टू साउथ कौन से कौन से है, क्योंकि north to south, east to west ऐसे क्वेश्चंस अक्सर आ जाते हैं, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। अच्छा, एक और चीज इसमें 12 एटॉल्स इसमें हम लोग को नजर आते हैं, 3 रीफ्स हैं और 5 सबमर्ज बैंक भी हमें नजर आते हैं। ये कुछ यूनिक चीज है इस पर्टिकुलर आइलैंड की, यूनियन टेरिटरी की, Lakshadweep की, राइट। गाइस, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वधावन पोर्ट प्रोजेक्ट कहाँ का है, तो आपको याद रखना है कि महाराष्ट्र का ये प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट तैयार किया जा रहा है। और अभी ये टॉपिक news में इसलिए आया था क्योंकि जो महाराष्ट्र के कुछ गांव वाले हैं, विलेजर्स हैं, वो इस प्रोजेक्ट को अपोज कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है यह है कि ये प्रोजेक्ट एनवायरनमेंट के लिए खराब है और साथ ही साथ उनके लाइवलीहुड के लिए नुकसानदायक है ये प्रोजेक्ट, राइट। तो बट आपको मेनली जो फोकस करना है वो वधावन पोर्ट के ऊपर फोकस करना है। क्वेश्चन आ सकता है वधावन पोर्ट कहां पर स्टैब्लिश किया जा रहा है, महाराष्ट्र आपको याद रखना है, ठीक है। और इस ये जो प्रोजेक्ट जब बन जाएगा तो ये हमारी कंट्री का 13वां मेजर पोर्ट के तौर पर हमें देखने को मिलेगा। हमारी कंट्री के अंदर एक सागरमाला इनिशिएटिव है, आपको पता होगा कि सागरमाला इनिशिएटिव हम लोग को प्रोजेक्ट देखने को मिलता है, और तो ये जो प्रोजेक्ट है ये सागरमाला इनिशिएटिव का ही हिस्सा है। सागरमाला इनिशिएटिव के थ्रू हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारी कंट्री के अंदर जो पोर्ट्स हैं, बंदरगाह जो हैं, उनको हम लोग वर्ल्ड क्लास बना रहे हैं, जिससे कि बंदरगाह में सभी फैसिलिटीज अवेलेबल हो सकें। तो देखो इस प्रकार की फैसिलिटीज, जैसा कि आपको ये फोटो में दिखाई दे रहा है, तो यहां पर हर प्रकार की फैसिलिटी हो, वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी हो। जैसे कि अगर कोई शिप आता है, वेसल आता है, तो वेसल से तुरंत जो है वो सामान उतारा उतारे हम लोग और तुरंत जो है वो सामान चढ़ा सकें। तो इस प्रकार की फैसिलिटी होना बहुत जरूरी है अगर हमें जल्दी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करना है तो, क्योंकि अगर प्रॉपर फैसिलिटीज होंगी तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट फास्ट होगा, और एक्सपोर्ट और इंपोर्ट फास्ट होगा, स्पेशली अगर एक्सपोर्ट फास्ट होगा तो हमारी कंट्री की इकोनॉमी की ग्रोथ होगी, जीडीपी जो है वो उसमें बढ़ोतरी हमें, ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी, राइट। तो इस पर हम लोग मेनली टारगेट कर रहे हैं, काम कर रहे हैं कि पोर्ट्स के पास वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी जो है वो हम लोग तैयार कर सकें। और ये पोर्ट भी हम लोग तैयार कर रहे हैं, तो ये तेरहवां मेजर पोर्ट बनेगा इंडिया का, वधावन पोर्ट। अच्छा, आपको अगर किसी मेजर पोर्ट्स के नाम पता हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बताइएगा कि कुछ एटलीस्ट चार पांच मेजर पोर्ट्स के नाम तो डेफिनेटली लिखकर बताइए, और एक बार पूरे पोर्ट्स के नाम गो थ्रू कर ली कर लीजिएगा। कभी कभी डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कि ये फलाना पोर्ट जो है वो कहाँ का, कहाँ का है, राइट। तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो वधावन महाराष्ट्र का हम लोग को देखने को मिल रहा है। यहां पर इसकी खुद की रोड होगी, इसका खुद का रेल सर्विस होगा, यानी कि ये बेसिकली सेपरेट कर रहे हैं टोटली लोकल ट्रांसपोर्टेशन से, यानी कि एक अलग जो है वो ट्रांसपोर्टेशन लाइन जो है वो बना रहे हैं, जिसके चलते किसी प्रकार की का डिले ना हो, क्योंकि इसकी डेडिकेटेड अगर लाइन होगी ट्रांसपोर्टेशन की तो सामान जो है वो जल्दी आ सकेगा, जल्दी जा सकेगा, राइट। तो ये वाली चीज है। और ये लैंडलॉर्ड मॉडल के ऊपर डेवलप किया जा रहा है। लैंडलॉर्ड मॉडल के बारे में मैंने आप लोग को डिटेल में एक्सप्लेन किया होता फरवरी मंथ में, तो जिन भी स्टूडेंट्स के पास मैगजीन है लैंडलॉर्ड मॉडल को जाकर पढ़ लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये लैंडलॉर्ड मॉडल का। हालांकि मैं ईजी तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूं तो सिंपली जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं, प्राइवेट एंटिटीज हैं, कंपनीज हैं, उनको इन्वॉल्व किया जाएगा और लीज पे जो है ये पोर्ट के कुछ एरियाज प्रोवाइड किए जाएंगे, और ये लैंडलॉर्ड मॉडल के ऊपर बेस्ड हमें देखने को मिलेगा। तो एक बार जरूर जाकर इस लैंडलॉर्ड मॉडल को देख लीजिएगा, राइट। और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी था ये लैंडलॉर्ड मॉडल का, मैंने आपको पहले पढ़ाया हुआ था। और लैंडलॉर्ड मॉडल से रिलेटेड अगर कोई फिर से टॉपिक आता है स्पेसिफिकली तो फिर मैं आपको और डिटेल में इसके बारे में एक्सप्लेन कर दूंगा। अभी के लिए सिंपल बस आप जाकर मैगजीन को रीड कर लिए, दैट इज सफिशिएंट. और मैगजीन को जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि किस डेट पे मैंने ये लैंडलॉर्ड मॉडल पढ़ाया था आपको, तो उस डेट का वीडियो भी देख लेना अगर समझ में ना आए तो, ठीक है। गाइस देखिए, इस प्रकार के ब्रिजेस बनाए जा रहे हैं वाइल्ड लाइफ की मदद के लिए, वन जीवों की मदद हेतु जंगल में इस प्रकार का पुल निर्माण हो रहा है। ऐसा आप ये फोटो में देख सकते हैं, जैसे इस ब्रिज में, ब्रिज से बंदर वगैरह होकर गुजर सकता है। कल ही अपन ने बात करी थी, आपको याद होगा एलिफेंट कॉरिडोर के बारे में। तो कॉरिडोर क्या होता है, ये वाला एरिया कॉरिडोर। जैसे ये एक एनिमल है, यहां से अब उसको उस, उस तरफ जाना है, यानी कि इस तरफ उसका जंगल है, बीच में रोड निकला है, रोड को क्रॉस करके उसको वहां पर जाना है।
तो ऑब्वियस ही बात है कि ये जो जब क्रॉस होता है इस प्रकार की एक्टिविटी हमें देखने को मिलती है, जब एनिमल क्रॉस होते हैं तो उस बीच मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल सकता है, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, राइट। यहाँ पर गाड़ी आ रही है, ह्यूमन वगैरह है तो वो कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, या फिर एक्सीडेंट वगैरह हो सकता है, एनिमल्स वगैरह की मृत्यु हो सकती है, और ऐसा हुआ भी है, हमने देखा भी है, इस प्रकार के केसेस सामने आते रहते हैं। तो ऐसे केसेस ना हो इसके लिए यहाँ पर इस प्रकार के ब्रिजेस वगैरह बनाए जा रहे हैं। ये ब्रिज तो जैसे बंदर वगैरह हो गए, रेप्टाइल्स वगैरह हो गए, सांप वगैरह हो गए, उनके लिए है। बाकी और भी अलग अलग प्रकार के ब्रिजेस होते हैं जो कि बड़े एनिमल्स के लिए होते हैं। तो इस प्रकार की चीज जो है वो की जा रही है अभी एट प्रेजेंट। बट मुझे पता नहीं, ऐसा लगता है, वैसे तो देखो यार जानवर भी बहुत समझदार होते हैं, आप भी जानते हो, बट फिर भी जैसे कि कोई जानवर है उसको कैसे पता लगेगा कि इसको यहाँ से होकर गुजरना है, ना कि डायरेक्टली, तो वो वाली चीज है ना। अब देखते हैं मतलब क्या चीज है। मे बी शायद जो फॉरेस्ट ऑफिशियल होंगे वो कुछ ऐसा यहाँ पर कुछ अट्रैक्शन इस प्रकार का रखेंगे, खाना वाना, जिससे कि उनको हैबिट लगे इसके थ्रू गुजरने की। अब क्या पता, बट कहा जा रहा है कि ये ब्रिज से उनको फायदा मिलेगा। बट मेरे दिमाग में क्वेश्चन है कि यार जैसे कि एक एनिमल है, अब उसको क्या कैसे पता कि उसको इस ब्रिज से जाना है, वो तो सीधे डायरेक्ट निकल जाएगा, क्यों इतना लॉन्ग रूट लेकर पकड़ेगा, राइट। ऐसा मुझे लगता है, मेरा पर्सनल है। अब आप बताइएगा कुछ, आप, अगर आपके पास कोई आ, होगा ऐसा कोई ऑप्शन कि सर ये इस तरीके से जो है वो जानवर जा सकते हैं। वैसे तो मुझे भी पता है कि जानवर जो है वो ह्यूमन से ज्यादा अच्छे होते हैं, राइट, बट फिर भी इस मैटर की अगर अपन बात करें समझदारी की, तो वो आप जानते हैं कि ह्यूमन ब्रेन जो है वो समझदार होता है ज्यादा, बट एनिमल्स, अब चलो इस बारे में मैं ज्यादा बोलना नहीं चाहूंगा, नहीं तो आ, कुछ एनिमल लवर जो है वो मुझे मुझ पर गुस्सा निकाल लेंगे कि सर ऐसा नहीं है। बट हाँ, फिर भी अगर देखा जाए तो पता नहीं ये ब्रिज कैसे हेल्पफुल होगा, उसका मुझे थोड़ा सा एक डाउट है, राइट। बट बाकी आपको अगर किसी को पता हो तो जरूर बताइएगा। तो उत्तराखंड के अंदर रामनगर फॉरेस्ट डिवीजन नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है, वहां पर पहला इको ब्रिज तैयार किया गया है रेप्टाइल्स और छोटे मैमल्स के लिए। इको ब्रिजेस के जो एग्जाम्पल है वो कैनोपी ब्रिज होता है, ये यूजुअली बंदर के लिए होता है, गिलहरी वगैरह के लिए होता है, और भी दूसरे स्पीसीज के लिए होता है, छोटे स्पीसीज वगैरह, राइट। इसके अलावा कॉन्क्रीट अंडरपास या ओवरपास टनल होता है, टनल टाइप का होता है, यानी कि एक गुफा टाइप की होती है एक एनिमल्स के लिए, तो ये बड़े एनिमल्स के लिए जो है बनाई जाती है, राइट। इसके अलावा एम्फीबियन टनल हम लोग को देखने को मिलता है, ये यूजुअली ब्रिज इस प्रकार का होता है जिसमें प्लांटेशन वगैरह होते हैं, यानी कि प्लांट्स वगैरह के थ्रू जो है ये बनाया जाता है इस प्रकार का, राइट, जिससे कि एक नेचुरल हैबिटेट ही लगे एनिमल्स वगैरह को, उनको कुछ चेंजेस ना आए, उनको ऐसा ना लगे कि ये जो है वो अलग से आर्टिफिशियली बनाया गया। तो ऐसी चीज की जा रही है एनिमल्स की मदद के लिए। इको ब्रिज क्यों इतना मैटर करते हैं, क्यों इतना महत्व रखते हैं, तो वाइल्ड लाइफ कनेक्टिविटी को ये बढ़ाएंगे। और जो हम लोग देखते हैं कि हाईवेज के थ्रू जो हम लोग देख रहे हैं कि ब्लॉक कर दिया जाता है उनके रूट को, राइट, उनके हैबिटेशन जो श्रिंक हो रहा है आज की डेट में, कल भी इसके बारे में हालांकि अपन ने चर्चा करी थी, तो उससे जो है वो मदद मिलेगी इन जीवों को, वन जीवों को, राइट। इसके अलावा जो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं वो रिड्यूस हो जाएंगे, एक्सीडेंट्स वगैरह रिड्यूस हो जाएंगे, राइट। तो ये सब चीजें हैं जिसके बारे में आप लोग को एक जानकारी होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। और एक और चीज याद रखिएगा, नागरहोल टाइगर रिजर्व कहां पर है? कर्नाटका में। नागरहोल टाइगर रिजर्व की यहां पर बात हुई थी, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। कभी कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये टाइगर रिजर्व कहां पर है, ये नेशनल पार्क कहां पर है, तो news में इस प्रकार के टाइगर रिजर्व या नेशनल पार्क आते हैं तो आपको पता होना चाहिए उसका आइडिया, ठीक है।
अब देखिए इस news में बताया जा रहा है कि ministry of port shipping and waterways ने एक ड्राफ्ट गाइडलाइन इशू करी है। अब ड्राफ्ट है तो उतना अपने लिए काम का नहीं है, बट फिर भी ये गाइडलाइन किसके लिए इशू करी है तो वो अपने लिए काम की चीज है, तो उसको अपन देखेंगे, राइट। किसके लिए इशू करी है तो टेक्निकल स्पेसिफिकेशन फ्लोटिंग स्ट्रक्चर्स का किस प्रकार का होना चाहिए, इसके लिए एक ड्राफ्ट गाइडलाइन इशू करी है पब्लिक कंसल्टेशन पर्पस के लिए, कि पब्लिक जो है वो अपने जो भी उनको रिकमेंडेशन लगता है वो दे सके या सजेशन वगैरह दे सके। तो मिनिस्ट्री जो है गाइस आज की रेट में फ्लोटिंग जेटीज को प्रमोट कर रही है। फ्लोटिंग जेटीज क्या है, इस प्रकार की चीज आप देख रहे हो, इस प्रकार का स्ट्रक्चर, ये वाला जो, ये वाला आप देखो, ये वाला स्ट्रक्चर देखो आप, ये कॉन्क्रीट का बना हुआ है, फिक्स स्ट्रक्चर है, बट ये जो है फ्लोटिंग वाला है, ये तैर रहा है, मतलब इस प्रकार से बनाया गया है कि ये पानी के ऊपर तैर सकता है ये वाला स्ट्रक्चर, राइट। जैसे कि ये है, ये भी फ्लोटिंग स्ट्रक्चर है, बाकायदा फ्लोटिंग स्ट्रक्चर इस प्रकार के होते हैं कि इस पे आप जो है वो आ, ये रनवेज वगैरह जो होते हैं ना फ्लाइट के, वो आप क्रिएट कर सकते हो। तो इस प्रकार के भी फ्लोटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं। तो इस प्रकार की तैयारी इंडिया की तरफ से हमें देखने को मिल रही है। और इसके क्या बेनिफिट्स हैं as compare to fix concrete structure के, जैसे कि ये फिक्स कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर है, ये सीमेंट वगैरह से बनाया हुआ है पूरा प्रॉपर तरीके से, राइट। और ये जो है ये फ्लोटिंग है, इसमें अलग जो है वो माल लगा हुआ है, राइट, अलग इसको कंपोनेंट्स एलिमेंट से तैयार किया गया है जिससे कि ये फ्लोट हो पाए। तो ये बेसिकली किस प्रकार से बेनिफिट होता है एज कंपेयर टू दिस, यानी कि ये जो फिक्स स्ट्रक्चर के कंपैरिजन में ये किस प्रकार से बेनिफिट करता है। तो दो तीन बेनिफिट तो आप बिल्कुल ही बिना जो है वो पढ़े बता सकते हो, राइट। जैसे कि सस्ता पड़ेगा ये एज कंपेयर टू दिस, इसको आप जो है वो ले जा सकते हो, ट्रा, ट्रांसपोर्ट कर सकते हो इजिली। जैसे कि यहां पर ये काम में नहीं आ रहा, राइट, अब इसकी जरूरत नहीं है तो इसको निकाल के आप कहीं पे भी लगा सकते हो, राइट। तो इसमें ये फैसिलिटी होती है, इसको आप एक्सटेंड कर सकते हो। जैसे आप देखो ये एक है, ये आप देखो ऑरेंज है, फिर ये दूसरा कलर है, फिर ये तीसरा कलर है, तो ये क्या हुआ, एक एक करके बनाया गया। आप इसको फिर और भी एक्सटेंड कर सकते हो अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग, जिस प्रकार से आपको बनाना है, तैयार करना है। तो इसमें मॉडिफिकेशन काफी जो है वो आसानी से हो सकता है, सस्ता भी पड़ता है एक तो ये, राइट। तो यही सब कुछ इसके वो हैं फायदे मतलब फिक्स्ड स्ट्रक्चर के कंपैरिजन में। और साथ ही साथ एनवायरमेंटल इंपैक्ट इसका काफी कम होता है, इसको आप इजीली ट्रांसपोर्ट कर सकते हो, ले जा सकते हो, राइट। और ये कांस्टेंट फ्री बोर्ड प्रोवाइड कराता है जेटीज और बोट्स के बीच में। जैसे कि आप बोट पे आपको बैठना है तो आप डायरेक्टली जो है वो ऐसा लगे आपको कि आप डायरेक्टली बोट पे ही आ गए हो, राइट, इस पे चढ़ने के बाद। तो फिर आप एक कनेक्टिविटी जो है वो बोट तक एक अच्छी प्रॉपर तरीके से ये प्रोवाइड करा देता है। इसको बनने में काफी कम समय लगता है, छह से आठ महीने में ये तैयार हो जाता है। और कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर अगर तैयार करना है तो फिर चौबीस महीने तक लग जाते हैं उसको बनने में, राइट। तो ये भी एक चीज इसकी खासियत हमें नजर आती है, देखने को मिलती है। और अभी इसी प्रकार पर काम कर रही है अभी ministry of port shipping and waterways. इसने सक्सेसफुली इंप्लीमेंट भी किए हैं कुछ पायलट प्रोजेक्ट्स रिसेंट पास्ट में, इंटरनेशनल गाइडलाइन को फॉलो करते हुए, राइट। इन्होंने पैसेंजर फ्लोटिंग जेटीज गोवा में बनाई है, सेटअप करी है। वाटर एरोड्रोम एरोड्रोम हमें साबरमती नदी में और सरदार सरोवर डैम में देखने को मिला है, जिसके बारे में अपन ने डिस्कस भी किया था। तो अभी बेसिकली टूरिज्म को प्रमोट करने के पर्पस के लिए और प्रॉपर एक हमारी कंट्री के अंदर वाटरवेज में या फिर जहां पर भी इस प्रकार की टूरिस्ट अट्रैक्टिव स्पॉट्स होता है तो वहां पर ऐसी चीजें हमारे लिए अवेलेबल हों, राइट। तो इस पर बेसिकली काम किया जा रहा है। तो ये चीजें, इसके अलावा और कुछ आपको जानने की आवश्यकता नहीं, इतना सफिशिएंट है। गाइस पहले बात करते हैं फूड फोर्टिफिकेशन के बारे में। कई बार ये टॉपिक news में देखने को मिला है, कई बार मैं आपको एक्सप्लेन भी कर चुका हूं। काफी इजी सी चीज है फूड फोर्टिफिकेशन। सिंपल सी चीज बस आपको ये याद रखनी है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसको डिफाइन किया था। सिंपल सी एक प्रैक्टिस है ये, जिसके तहत फूड में एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट मिलाया जाता है। जैसे कि ये चावल है, चावल कार्बोहाइड्रेट से ज्यादा और कुछ भी नहीं, आप भी जानते हैं, इसमें कोई हम लोग को विटामिन प्रोटीन कुछ नहीं मिलता है, राइट। कोई भी मिनरल्स वगैरह इसमें नहीं पाए जाते हैं चावल में। तो इसमें अलग से न्यूट्रिएंट्स को, मिनरल्स को मिलाना अलग से, उस प्रैक्टिस को, उस प्रोसेस को फूड फोर्टिफिकेशन कहा जाता है। और हमारे हमारे यहाँ अभी काम चल रहा है, इस पर प्लानिंग भी चल रही है, और हालांकि ओडिशा सरकार ने अभी अनाउंस भी कर दिया है। हम लोग प्लान कर रहे हैं कि हमारा जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है पीडीएस, जिसके थ्रू हमें फेयर प्राइस शॉप देखने को मिलती है, जिसको जनरली अपन राशन शॉप कहते हैं, जहां पर जो बिलो पॉवर्टी लाइन के जो गरीब लोग हैं उनको काफी कम रेट में मात्र एक रुपए, दो रुपए और तीन रुपए पर केजी के हिसाब से उनको अनाज मिल जाता है, राइट। आप जानते हैं इसके बारे में। तो यहां पर यही चीज कही गई है कि जो पीडीएस के थ्रू जो चावल जो प्रोवाइड किया जाता है गरीबों को, तो इस चावल को फोर्टिफाई करके दिया जाए, राइट। यानी कि इस चावल में एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स मिला के दिए जाए, जिससे कि हमारे गरीबों में माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम ना हो, कुपोषण की प्रॉब्लम ना हो, उनकी बॉडी में पर्याप्त न्यूट्रिशन सिर्फ मात्र चावल खा के ही उनको मिल सके, उनकी बॉडी के में जो न्यूट्रिएंट्स की जो आवश्यकता होती है, नीड्स होती है, तो वो चावल खा के ही फुलफिल हो सके। तो इस पर काम करने पर हम लोग फोकस कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं। और ओडिशा सरकार ने हालांकि अभी अनाउंस भी कर दिया है कि अपकमिंग फरवरी 2021 से यहां पर जो इनका पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसके थ्रू फोर्टिफाइड राइस जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। बट ये चीज तो इन्होंने अनाउंस करी, उसके बाद प्रॉब्लम क्या आई कि 100 से ज्यादा एक्टिविस्ट जो है वो इस पर्टिकुलर चीज को, इस फोर्टिफिकेशन ऑफ राइस को अपोज कर रहे हैं। क्यों अपोज कर रहे हैं? तो उनका कहना है कि ये जो प्रैक्टिस है वो टैक्स पेयर्स का पैसा जो है वो बर्बाद करेगी। यानी कि टैक्स पेयर यानी कि हम लोग हम हम जो है वो टैक्सेस पे करते हैं और उसके थ्रू रेवेन्यू सरकार के पास आती है और उस रेवेन्यू से सरकार वेरियस वेलफेयर का काम करती है और वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और फलाना आ, काम करती है। आप जानते हैं इसके बारे में, है ना। तो वही चीज कही गई कि ये पैसा बर्बाद होगा। पैसा कैसे बर्बाद होगा उस चीज को समझना। तो देखो इसमें कहा जा रहा है कि ये विटामिन सी और कैल्शियम मिलाया जाएगा इस चावल में, ठीक है, लोगों की विटामिन सी की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए, विटामिन सी के न्यूट्रिएंट को रिजॉल्व करने के लिए कि उनकी बॉडी में विटामिन सी मिल सके। अब दिक्कत क्या है, विटामिन सी पानी में आते ही घुल जाता है, राइट। विटामिन सी सॉल्यूबल होता है, पानी में घुल जाएगा वो। और आप जानते हैं कि चावल को जब बनाया जाता है, जब घर में चावल आता है तो चावल को पहले धोते हैं पानी से, उसके बाद फिर चावल पकाया जाता है। पता है ना आपको ये चावल बनाने की प्रोसेस थोड़ी बहुत आपने देखी होगी किचन वगैरह में जाके तो, और बाकी बाकी आप में से काफी सारे लोग को तो आता ही होगा, राइट। तो चावल पहले पानी से धोया जाता है, तो ये हम लोग को रूटीन देखने को मिलता है चावल बनाने का। तो जब लोग अपने घर में चावल लेके जाएंगे और जब चावल धो देंगे, और अपन ने अभी बात करी विटामिन सी सॉल्यूबल होता है, वाटर सॉल्यूबल, पानी में घुल जाएगा।
तो पानी में घुलकर वो बह जाएगा नाली में विटामिन सी, तो फिर कैसे फायदा होगा, नहीं हो पाएगा ना। तो इस चीज को कहा जा रहा है, ये इस तरीके मतलब इस चीज के लिए अपोज किया जा रहा है कि राइस के अंदर विटामिन सी जो है वो नहीं मिलाया जाए और फूड फोर्टिफिकेशन राइस के लिए ना की जाए, राइट, क्योंकि उससे कोई फायदा नहीं होगा, सिर्फ बर्बादी होगी। तो ये चीज सामने नजर आ रही है। बट बाकी आपको फूड फोर्टिफिकेशन के बारे में पता होना चाहिए, जो मैंने भी आपको ऑलरेडी बता दिया कि एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स ऐड करना फूड में अलग से, जिससे कि माल न्यूट्रिशन का जो इशू है वो फिनिश हो सके। और हमारी कंट्री के अंदर इस पर हम लोग काम कर रहे हैं। 2016 अक्टूबर में FSSAI food safety and standard authority of India, इन्होंने शुरू किया था food safety and standard fortification of foods regulation 2016 को। और हम लोग वीट फ्लोर हो गए, यानी कि ये वीट मतलब गेहूं हो गया, चावल हो गया, राइट। इसमें हम लोग एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स मिला रहे हैं, iron, vitamin B twelve, folic acid, दूध और एडिबल ऑयल्स में विटामिन ए, विटामिन डी और double fortified salt, iodine, iron. तो ये सब चीजें इस पे हम लोग जो है वो काम कर रहे हैं, जिसके थ्रू हम लोग हमारी कंट्री के अंदर कुपोषण की प्रॉब्लम्स को दूर कर सकें, राइट, कि जिससे कि लोग सिर्फ यही खाना खाएं, यानी कि जनरली अगर लोग राइस भी अगर खा रहे हैं या फिर आटा भी अगर यानी कि रोटी बना के भी खा रहे हैं तो उसमें भी प्रॉपर न्यूट्रिएंट उनको मिल सके। तो इस पर बेसिकली काम किया जा रहा है और ओडिशा सरकार ने लॉन्च कर दी है कि फरवरी से ओडिशा के अंदर ये पीडीएस सिस्टम के थ्रू वहां पर जो चावल मिलेगा, यानी कि गरीबों को राशन शॉप के थ्रू जो चावल मिलेगा वो फोर्टिफाइड राइस होगा। बट उसका अपोज किया जा रहा है, क्यों अपोज किया वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, समझा दिया। और इंडिया की न्यूट्रिशनल स्ट्रेटेजी 2017 जो है इसने फूड फोर्टिफिकेशन को एक one of the important intervention के तौर पर रखा था, जिसके चलते हम लोग एनीमिया, विटामिन ए, आयोडीन की डेफिशिएंसी जो लोगों में होती है तो उसको हम लोग दूर कर सकते हैं, राइट, इसमें एक्स्ट्रा फूड यानी कि न्यूट्रिएंट्स वगैरह फूड में मिलाकर। तो ये चीज है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक, होपफुली आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फूड फोर्टिफिकेशन ध्यान रखना, लगातार news में है, आ सकता है। लीडार टेक्निक या फिर लाइडर टेक्निक इसको कहते हैं, इस पर अपन बात करेंगे। Light detection and ranging survey technique है ये, काफी इजी सी चीज है, पहले भी कई बार एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं आप लोग को। पहले एक ओवरव्यू दे देता हूं, फिर थ्योरी पे चलेंगे और फिर बात करेंगे कि ये टॉपिक news में क्यों था। तो देखिए ये आपको एरोप्लेन दिखाई दे रहा है, ये छोड़ रहा है एक लेजर, ठीक है, कुछ नहीं है, ये लाइडर में लेजर ही होती है। ये लाइट जो है नीचे जाती है, लेजर नीचे आती है, नीचे जाती है, धरती से जैसी टकराती है वापस आती है, ठीक है, इस डिवाइस के पास ये जाएगी, टकराएगी, वापस आएगी इस डिवाइस के पास। इसके थ्रू क्या पता लग जाएगा कि ये नीचे का डिस्टेंस कितना है, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंडली ये मैप करती है, पूरा मैपिंग के लिए काम में लाती है। जैसे कि आप देख रहे हैं इसके नीचे एक घर है, ठीक है, अब ये रिकॉर्ड कर लेगी कि नीचे जो है वो घर बना हुआ है और उसका एक थ्री डी मैप भी तैयार करके दे देगी, यानी कि इसकी क्षमता होती है एक थ्री डी मैप भी तैयार करने की। तो पूरा ग्राउंड सर्वे पर्पस के लिए इसका उपयोग किया जाता है, light detection and ranging survey. तो सर्वे पर्पस के लिए, मैपिंग पर्पस के लिए, ग्राउंड सर्वे के लिए इसका उपयोग, इसको उपयोग में लिया जाता है, राइट, इस टेक्नोलॉजी को।
और इसके, इस टेक्नोलॉजी के बारे में थोड़ा सा थ्योरी में आपको बता देता हूं। तो लाइट का उपयोग करती है पल्स पल्स लेजर के फॉर्म में, जैसा मैंने अभी आपको बताया था, और ये मेजरमेंट पर्पस के लिए होती है। और लाइट पल्सेस जो होते हैं उसमें और भी दूसरा डेटा ये रिकॉर्ड करती है एयरबॉर्न सिस्टम के थ्रू, जैसे मैंने आपको बताया थ्री डी इंफॉर्मेशन ये क्रिएट कर देती है, शेप्स वगैरह जो भी नीचे होते हैं जिसके ऊपर ये लाइट छोड़ रही होती है तो उसके पूरे शेप्स वगैरह ये जनरेट कर देती है। और लाइडर के अंदर सिंपल प्रिंसिपल होता है कि ये लेजर लाइट को नीचे फेंकती है ऑब्जेक्ट के ऊपर, और वो लाइट जब वापस आती है ऊपर तो पता लग जाता है कि कितनी नीचे ये ऑब्जेक्ट है। और इवन वाइड फॉर्म में भी ये कैलकुलेट करती है डिस्टेंस को, वाइड इन द सेंस कि जैसे ये वाइड ये वाला कि यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस कितना होगा, तो इसको भी कैलकुलेट करने की इसकी क्षमता होती है। ठीक है, काफी अच्छी टेक्नोलॉजी ये हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। और बिल्कुल लाइट बहुत ही फास्ट ये काम करती है, जैसे लाइट की स्पीड जितनी होती है ना, लाइट जितनी स्पीड पे ट्रैवल करती है तो अप्रोक्सीमेटली उतनी ही स्पीड इसकी होती है पूरा मैप बनाने की, रिकॉर्ड करने की, क्योंकि लाइट के ऊपर ही पूरा ये काम करती है। इसमें लेजर होता है, स्कैनर होता है, जीपीएस रिसीवर होता है, स्पेशलाइज जीपीएस रिसीवर, एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर की मदद से ये टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है, जैसे कि आप ये पिक्चर में देख रहे थे। और अभी ये टॉपिक news में इसलिए आया क्योंकि national high speed rail corporation limited, ये जो बॉडी है, ये कंपनी है, ये इस्तेमाल करेगी लाइडार का, राइट, लाइडार टेक्निक का, किस पर्पस के लिए, तो Delhi Varanasi high speed rail corridor बन रहा है और इसी कंपनी को national high speed rail corporation limited को जो है वो दिया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने टास्क की इनको प्रोजेक्ट डिटेल प्रोजेक्ट report जो है वो तैयार करनी है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने इनको कहा था कि ये डिटेल प्रोजेक्ट report तैयार करेंगे कि जो ये दिल्ली वाराणसी का जो पूरा रूट है, तो इस रूट में, क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि इस रूट में काफी सारे टेरेन्स है, यहाँ पर एक तो डेंसली पॉपुलेटेड अर्बन एरिया भी है, राइट, भारी जनता वाला एरिया हमें शहरी एरिया देखने को मिलता है, रूरल एरियाज भी है, यहाँ पे हाईवेज हैं, रोड्स हैं, घाट्स हैं, रिवर्स हैं, और भी ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स वगैरह और हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर इस कंपनी को टास्क दिया गया है कि ये पूरा डिटेल्ड report जो है वो तैयार करें और बताएं कि किस रूट पर ये दिल्ली वाराणसी कॉरिडोर जो है वो हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, जिससे कि किसी प्रकार के, के इश्यूज ना आए, राइट, किसी प्रकार का जैसे कि एनवायरमेंट से रिलेटेड या किसी चीज से रिलेटेड कोई विवाद वगैरह ना आए। तो इस कंपनी को दिया गया है टास्क और ये कंपनी उपयोग कर रही है लाइडर टेक्नोलॉजी का, तो इसलिए ये लाइडर टॉपिक news में था, राइट। और ये था अपना आज का लास्ट टॉपिक। और मैंने आपको जितने भी टॉपिक पढ़ाए हैं, अगर आपको अच्छे से क्लियर हो गए हैं, दिमाग में बैठे हैं, लाइक का बटन हिट किए बिना मत जाइए गाइस, क्योंकि आप जितना लाइक करेंगे उतना ही यूट्यूब जो है ना उसका एल्गोरिथम कुछ इसी प्रकार का होता है, आप लाइक करेंगे तब ये दूसरों को रिकमेंड करेगा ज्यादा लोगों को, तो आप जितना लाइक करेंगे उतना अपने लिए फायदा होगा। अगर आपको फायदा मिल रहा है चैनल से, लाइक किया करो गाइस, शेयर जरूर कर दिया करो, क्योंकि आप ही लोग का चैनल है। और बाकी अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो चेक कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे भी हिट कीजिएगा, ठीक है। और बाकी मैं आपको बता देता हूँ आज का होमवर्क है बुद्धिज्म के बारे में थोड़ा पढ़िएगा, बुद्धिज्म बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा क्या इसको डिटेल में पढ़िए बुद्धिज्म टॉपिक को, बुद्धिज्म को और उसके प्रकार, टाइप्स कितने होते हैं बुद्धिज्म के, राइट, तो उसको आपको पढ़ना है। और ये आपका आज का होमवर्क है, सिर्फ एक लौता एक ही होमवर्क है। इसको करने के बाद नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है।
और मंथली पीडीएफ पेड पैकेज अगर आपको ज्वाइन करना है तो उसकी fees minimum hundred rupees per month की है, पूरे महीने की फीस है। आप जिस भी मंथ का लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। जैसे ही आपको December का लेना है तो 1 December से लेकर 31 December तक की पूरी फाइल्स आपको मिलेगी। अगस्त का लेना है तो पूरे अगस्त महीने का, सितंबर का तो पूरे सितंबर महीने का। तो आपको जिस भी मंथ का चाहिए आप ले सकते हैं। और इकट्ठा अगर आपको पूरे 2020 का चाहिए तो मैंने आपको lecture के बीच में बताया था एट हंड्रेड रुपीज सिर्फ इसकी फीस है, पूरे 2020 का आपको मिल जाएगा। जितनी भी इसमें मैं आपको मैगजीन देता हूं वो पूरी आपको मिलेगी, क्योंकि आप जो ये लेक्चर्स देखते हैं इन लेक्चर्स की आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ मिलती है, डेली हैंडआउट नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं इस पैकेज के अंदर, आपको वीकली कंपाइलेशन पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है रिवीजन के लिए, आपको मंथली मैगजीन दी जाती है और इसी पैकेज में इंक्लूडेड है मैं आपको कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस पर मिनिमम 150 क्वेश्चंस प्रोवाइड कराता हूं जो कि civil services एग्जामिनेशन के पैटर्न के ऊपर बेस्ड होते हैं। तो इतना सब कुछ आपको दिया जाता है मिनिमम हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में। तो आप ये चाहें तो आप ले सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। और इसको ज्वाइन करने की पूरी प्रोसेस नीचे डिस्क्रिप्शन पर दी हुई है और आप चाहें तो इस क्यूआर कोड के थ्रू भी फीस कर सक, पे कर सकते हैं। और फीस पे करने के बाद नीचे एक बार डिस्क्रिप्शन पर देख लीजिएगा, मैंने अभी नोटिस किया था कुछ स्टूडेंट फीस पे कर रहे थे और उसके बाद फिर उन्होंने मेरे पास कोई मैसेज भेजा ही नहीं। अब और फिर वो 3-4 दिन बाद मुझे मैसेज कर रहे थे कि सर हमने तो फीस पे कर दी थी बट हमारे पास कोई पीडीएफ आई नहीं। गाइस देखो, फीस पे करने के बाद बताना भी होता है कि आपने फीस पे कर दी है, उस फीस पे करने का स्क्रीनशॉट आपको भेजना होता है, राइट। नीचे डिस्क्रिप्शन एक बार पढ़ लिया करो, नहीं तो सिंपल सी प्रोसेस मैं आपको बता दूं क्या करो आप। आप आपने फीस पे कर दी, फीस पे करने के बाद Kamlaksh Jha at the rate Gmail dot com ये मेरा ईमेल आईडी है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको ईमेल आईडी मेरी मिल जाएगी। इस ईमेल आईडी पे आप अपना पूरा नाम, आपका कॉन्टैक्ट नंबर और आप फीस की स्क्रीनशॉट भेजिएगा। उसमें ये लिख दीजिएगा ईमेल पे आपको किस मंथ की पीडीएफ के लिए एनरोल होना है, यानी कि किस मंथ का पैकेज आपको ज्वाइन करना है। सिर्फ इतनी इंफॉर्मेशन आप दे देंगे, आपको विद इन 24 आवर्स पैकेज में ऐड कर लिया जाएगा। या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पर एक फॉर्म भी है, आप चाहो तो वो फॉर्म भी भर सकते हो। आप फॉर्म भर दोगे तो आपको जो मुझे जो जो चीजें चाहिए आपकी वो मुझे मिल जाएंगी, ठीक है। और फेसबुक पर अगर आप हैं तो आप मुझे ऐड कर सकते हैं, Kamlaksh jha मेरा नाम है और ये मेरा नंबर है, नंबर भी सेव कर लीजिए, nine seven one three two eight two eight three eight number है। और कोई भी क्वेरी हो आपकी, कुछ भी आपको मुझसे पूछना है करंट अफेयर से रिलेटेड या पेड पैकेज से रिलेटेड, फेसबुक पर आप मैसेज कर सकते हैं। ये नंबर है, ध्यान रहे इस नंबर पर कॉल नहीं करना है, इस नंबर पर एसएमएस के थ्रू या फिर टेलीग्राम पर आप अगर होंगे तो ये नंबर आप डालेंगे तो टेलीग्राम पर मैं हूं इस नंबर से, तो आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। विद इन 24 आवर्स मेरा रिप्लाई आपके पास आ जाएगा, 24 घंटे में रिप्लाई आ जाएगा, ठीक है। और टेलीग्राम पर अगर आप हैं तो नीचे टेलीग्राम के अपने चैनल्स भी हैं, चैनल के, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्कशन ग्रुप भी है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब मिलेंगे अपन कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.